नमस्कार, स्वागत है आपका loksabha टीवी के इस खास कार्यक्रम में। मैं हूं Manoj Verma. सत्रहवीं loksabha के दो साल पूरे हो चुके हैं। कामकाज के लिहाज से ये दो साल कैसे रहे, ये सवाल इसलिए भी उठता है क्योंकि कोरोना की चुनौती जो थी वो अधिकांश समय इन दो सालों में रही है। लेकिन अगर कामकाज की बात की जाए तो कामकाज के लिहाज से सत्रहवीं loksabha ने कई रिकॉर्ड कायम किए हैं, कई नई पहल इस सत्रहवीं loksabha में हुई हैं। इन्हीं सब मुद्दों पर अपने इस खास कार्यक्रम में हम बात करेंगे। सीधे बात करेंगे loksabha अध्यक्ष श्री ओम बिरला जी से। सर, आपका बहुत स्वागत है loksabha टीवी पर।
जी।
अगर मैं बात करूं कोरोना कालखंड की, क्योंकि इन दो सालों में तमाम तरह की चुनौतियां देश के सामने आईं, संसद के सामने आईं, संसद का कामकाज कैसे चले ये भी एक बहुत बड़ा सवाल रहा। लेकिन इन दो सालों में कामकाज के लिहाज से सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड बने, क्या कहना है आपका?
ये दो वर्ष निश्चित रूप से सभी मान्य सदस्यों के सहयोग से, उनकी सक्रिय भागीदारी से ऐतिहासिक भी रहे और लोगों का विश्वास और भरोसा भी रहा।
जी।
हमारे प्रधानमंत्री, सदन के नेता माननीय नरेंद्र मोदी जी, प्रतिपक्ष के सभी नेतागण, सभी दल के सदस्यगण, सबने लोकतंत्र के प्रति लोगों का आस्था विश्वास बढ़े, सार्थक चर्चा हो, संवाद हो, देश के हित में कानून बने, लोगों की समस्याएं सदन के माध्यम से समस्या का समाधान हो, इसके लिए एक व्यापक दृष्टिकोण से सभी मान्य सदस्यों ने अपने विचारों को रखा।
जी। जी। जी।
देश की सबसे बड़े लोकतांत्रिक संस्था के साथ साथ मैं कह सकता हूं कि विश्व का सबसे कार्यशील लोकतंत्र भारत है। जब हम पूरे विश्व की चर्चा करते हैं तो हमें ये चर्चा करना आवश्यक होगा, इतना बड़ा देश और इतने बड़े देश में हमारा लोकतंत्र जीवंत भी है और सत्रह आम चुनाव के अंदर जिस तरीके से मतदाताओं ने मतदान किया, लगातार मतदान प्रतिशत बढ़ा है, सक्रिय रूप से महिलाओं ने भागीदारी की है, युवाओं ने भागीदारी की है, उस सत्रह आम चुनाव के अंदर ये साबित करता है कि लोकतंत्र के प्रति लोगों का विश्वास बढ़ा है, भरोसा बढ़ा है।
जी। जी। जी।
दूर दराज के ग्रामीण इलाकों के अंदर, आदिवासी इलाकों के अंदर, जहाँ पर रास्ते भी नहीं हैं, वहाँ उत्साह के साथ लोग मतदान करने आते हैं, लोकतंत्र का उत्सव मनाते हैं और इस विश्वास के साथ मनाते हैं कि जो जनपति हम चुनकर भेजेंगे वो हमारी समस्या को, हमारी कठिनाइयों को, हमारी बात को संसद के माध्यम से सरकार में रखेगा और एक सार्थक प्रयास से हमारी समस्याओं का समाधान होगा।
जी।
और यही एक प्रयास रहा जिसके कारण लोकतंत्र के इस मंदिर में कई ऐतिहासिक निर्णय हुए, फैसले हुए, कई विधेयकों पर लंबी चर्चा हुई, संवाद हुआ,
जी।
कुछ में सहमति बनी, कुछ में असहमति बनी, लेकिन सहमति असहमति हमारे लोकतंत्र की पहचान है और उस पहचान के अंदर जिस दल का बहुमत होता है, जिस विचारधारा को लोग जिता कर भेजते हैं, वह लोगों की भावनाओं के अनुसार कानून बनाने का काम भी करती है और अपनी नीतियों और फैसलों को भी लागू करने के लिए कार्य करती है। लेकिन इस loksabha में विशेष रूप से मैंने देखा कि 107 विधेयक पारित हुए इतने कम समय के अंदर, और उसमें सबसे बड़ी बात है कि अधिकतम भागीदारी सदस्यों की रही।
जी।
1742 मान्य सदस्यों ने इसमें भागीदारी की, जो मेरी शायद के इस लोकतंत्र के इतिहास में ऐतिहासिक रही।
जी।
हमारा मानना यही है कि जब कानून बनता है उसमें अधिकतम मान्य सदस्यों की सक्रिय भागीदारी रहना चाहिए ताकि अपने विचारों को व्यक्त कर सके, कानून देश हित में बन सके।
जी।
कानून बनाने का काम संसद का है और इसीलिए इसमें सभी सदस्यों ने जो सक्रिय भागीदारी निभाई, मैं उन सबको बहुत बहुत शुभकामना देता हूँ, बधाई देता हूँ कि उन्होंने लोकतंत्र के मंदिर की प्रतिष्ठा बढ़ाने में अपना सहयोग किया।
अगर कामकाज की बात मैं करूँ तो चौदहवीं, पंद्रहवीं, सोलहवीं loksabha से अगर मैं इसकी तुलना करता हूँ सत्रहवीं loksabha की, हालांकि अभी दो साल हुए हैं, पांच सत्र हुए हैं कुल, लेकिन कामकाज के लिहाज से साफ अंतर देखने को मिलता है। खासतौर से अगर चौदहवीं और पंद्रहवीं loksabha की मैं बात करूं, सत्रहवीं loksabha के पांच सत्रों में 122 प्रतिशत से अधिक का कार्य उत्पादकता रही है। इसकी वजह क्या रही? क्योंकि एक छवि संसद की बनी थी कि चौदहवीं पंद्रहवीं loksabha में कि काम कम होता है, शोर ज़्यादा होता है, लेकिन इस सदन में हम देख रहे हैं कि कामकाज ज़्यादा होता है।
लोगों का लोकतंत्र में विश्वास, चुने हुए जनप्रतिनिधियों की सक्रिय भागीदारी,
जी।
अधिकतम अवसर देना, पर्याप्त समय देना, जिसके कारण loksabha की प्रोडक्टिविटी लगातार बढ़ती गई। कोविड के समय भी जब महामारी थी, उस समय भी माननीय सदस्यों ने सक्रिय भागीदारी निभाई, अपने संवैधानिक दायित्वों का निभाया। उसके कारण 167, एक सौ सड़सठ प्रतिशत उत्पादकता कोरोना के समय, देर रात्रि तक सदन चलना और उस सदन में सक्रिय भागीदारी निभाना, मुझे लगता है कि ये माननीय सदस्यों को ही धन्यवाद जाता है जिन्होंने इतनी सक्रियता से सदन की कार्रवाई में हिस्सा लिया।
जी। जी। एक बड़ा बदलाव और देखने को मिलता है, या मैं कहूँ एक सवाल और उठता है, अक्सर सवाल उठता है, वो माननीय सांसद सदस्यों की तरफ से ही मैं अक्सर सुनता आया, खासतौर से अगर हम बात करें सोलहवीं loksabha से पहले की, कि जो नए सांसद सदस्य होते थे, खासतौर से उनकी एक शिकायत रहती थी कि हमें बोलने का मौका या तो मिलता नहीं है, मिलता है तो कम बोलने का मौका मिलता है। आ, इस बार नए सांसद सबसे ज़्यादा कहते हैं कि उन्हें बोलने का मौका खूब मिला, इसकी वजह क्या रही?
क्योंकि मैं भी सांसद रहा था और मैं इसको समझता था कि 16 लाख, 17 लाख, 15 लाख, 20 लाख मतदाताओं का प्रतिनिधित्व संसद सदस्य करते हैं जनता का।
जी।
वे व्यक्ति नहीं, एक संस्था है जो उनकी भावनाओं को सदन के माध्यम तक, सरकार तक पहुंचाते हैं। मैंने कोशिश की कि पहले सत्र के अंदर ही सभी मान्य सदस्यों को पर्याप्त समय मिले, पर्याप्त अवसर मिले, ताकि वह अपने क्षेत्र की समस्याओं, मुद्दों को भी सदन में रख सके, कानून बनाने में भी सक्रिय भागीदारी ले सकें और, और भी जो हमारे नियम प्रक्रिया के हिस्से हैं, 377 हो या अन्य कई बहस, मुद्दों पर बहस हो, उसमें सक्रिय भागीदारी ले सके। इसके लिए मैंने कोशिश की कि जो नए चुने हुए माननीय सदस्य हैं उनको पहली सदन की पहले सत्र में ही बोलने का मौका दिया जाए, क्योंकि इस सत्र की यह भी विशेषता रही कि अधिक सबसे ज़्यादा महिला सदस्य इस सत्रहवीं loksabha के अंदर हैं और इसलिए मैंने सभी महिला सदस्यों को भी आग्रहपूर्वक किया कि उनको अपनी बात रखनी चाहिए।
जी। जी।
कुछ विषय अविलंब लोकमत के शून्यकाल में रखे, कोई ने 377 के रखे, कई विधेयक पर बोली, कई चर्चाओं में बोली, पर अधिकतर महिला सदस्यों ने पहले सत्र में ही अपनी भावनाओं को सदन के माध्यम से सरकार तक पहुंचाया, आम जनता तक पहुंचाया।
जी।
कुछ महिला सदस्य ऐसी भी थी जो शायद प्रयास न करता तो सदन में न बोल पाती, क्योंकि उनको अपनी क्षेत्रीय भाषा आती थी, क्षेत्रीय भाषा के अलावा और कोई भाषा नहीं आती थी। लेकिन हमारे संसद के अंदर हम विभिन्न भाषाओं के अंदर अपनी बात को कहने के लिए माननीय सदस्यों को आग्रह करते हैं जो अपनी भाषा में कहे।
जी।
और मुझे लगता है कि उसने अपनी भाषा के अंदर अपनी बात रखी और जब मैंने दूसरी बार आग्रह किया तो उसने कहा नहीं मुझे बोलना है। तो मुझे अच्छा लगा कि पहली बार जब मैंने बुलाया तो वह महिला सदस्य ने कहा मैं नहीं बोलती, मुझे इंग्लिश नहीं आती, हिंदी नहीं आती, मुझे उड़िया आती है। तो मैंने कहा जो आपको भाषा आती है उसी भाषा में आप अपनी बात को रखें।
जी।
और जब उन्होंने बात रखी तो मुझे लगा कि यही इस लोकतंत्र की विशेषता है कि दूर दराज के अंचल से आई हुई महिला जो महिला स्वयं सहायता समूह में काम करती है, वो चुनकर आई और सदन में उन्होंने उन महिलाओं की बात, स्वयं सहायता समूह की परेशानी, कठिनाइयों को सदन के माध्यम से रखा।
जी।
तो निश्चित रूप से यही भारत के लोकतंत्र की विशेषता है कि यहाँ पर अलग-अलग भाषा, अलग-अलग संस्कृति, अलग-अलग विचारधारा, लेकिन विविधता के अंदर लोकतंत्र की एकता।
जी। जी। और बिल्कुल यही खूबी भी है कि सदन में लोगों को बोलने का मौका मिले और हमने देखा कि आपने लगातार इसके लिए प्रयास किया, आ, लोगों को प्रेरित किया, सांसद सदस्यों को प्रेरित किया कि वो लोग बोलें, चर्चा में भाग लें। लेकिन एक सवाल आता है व्यवधान का। अगर हम चौदहवीं पंद्रहवीं loksabha की बात करें, व्यवधान के नए रिकॉर्ड बने, लेकिन सत्रहवीं loksabha में व्यवधान हुआ लेकिन बहुत कम हुआ। आप व्यवधान का जो ये मसला है कि सदन चले, आप कहते हैं लगातार इस बात पर जोर देते हैं कि मुद्दों पे चर्चा हो, किसी भी मुद्दे पे बहस हो, व्यवधान के इस पक्ष को आप कैसे देखते हैं?
सत्रहवीं loksabha का पहला सत्र जिसमें सैंतीस बैठक हुई, पैंतीस विधेयक पारित हुए, जिसकी प्रोडक्टिविटी 125 प्रतिशत रही, उस सत्र की पहली बैठक में कोई व्यवधान नहीं हुआ, सदन बाधित नहीं हुआ, देर रात तक सदन चला।
जी।
एक दिन के अंदर 161 सदस्य मान्य सदस्यों ने शून्यकाल के अंदर अपनी बात को रखी।
जी।
कई ऐसी विशेषता इस सदन की रही जो मुझे भी लगता है कि इतनी अगर सक्रिय भागीदारी मान्य सदस्यों की नहीं होती तो शायद हम अपेक्षित परिणाम नहीं ला सकते थे।
जी।
और जहाँ तक व्यवधान का प्रश्न है, हम सभी पीठासीन अधिकारी समय समय पर इस पर चर्चा करते रहते हैं। राज्य के पीठासीन अधिकारियों के सम्मेलन में भी हमने व्यापक विचार विमर्श किया, चर्चा की और एक सहमति बनी कि सभी विधानसभाओं के अंदर हम नियम प्रक्रिया ऐसी बनाएं जिसमें व्यवधान न हो, बेल में नहीं आए, तख्तियां न प्ले कार्ड लेके नहीं आए, नारेबाजी नहीं हो, सब अपनी बात कहें।
जी।
जनता ने उनको चुनकर भेजा है जनता की भावनाओं की अभिव्यक्ति करने के लिए। इसलिए कुछ विधानसभाओं में कानून बने, loksabha में भी ये कानून है, प्रक्रिया में है, नियम प्रक्रिया का हिस्सा है।
जी।
हम कोशिश करते रहते हैं, लेकिन कई मान्य सदस्य कहते हैं कि ये तो भारतीय लोकतंत्र की परिपाटी चली आ रही है, परंपराएं हैं कि यहाँ व्यवधान भी होता है, बेल में भी आती है, नारेबाजी भी आती है, तख्तियाँ भी आती है।
जी।
मैंने सभी को आग्रह किया कि अच्छी परंपराएं हम करें, अच्छी परिपाटियां हों, लेकिन हम उन परंपराओं को लागू नहीं करें जिससे जनता का धन खर्च होता हो और जिन अपेक्षाओं से चुनते हैं उन अपेक्षाओं को पूरी नहीं कर पाते। ऐसी परंपराओं परिपाटियों को हमें खत्म करना चाहिए। एक स्वस्थ परंपरा हो, स्वस्थ चर्चा हो, चर्चा के अंदर सहमति असहमति हो सकती है, अच्छे वाद विवाद हो, संवाद हो, व्यंग भी हो, लेकिन आरोप लगे संसदीय तरीके से।
जी। जी।
ये मैंने आग्रहपूर्वक समय समय पर निवेदन करता रहता हूँ।
जी।
कुछ आग्रह स्वीकार होते हैं, कुछ पुरानी परंपराएं हैं उसका हवाला देकर कुछ व्यवधान करने की कोशिश करते हैं, लेकिन मुझे आशा है एक दिन हम सभी देश के सदनों के अंदर इस व्यवस्था को लागू करने में सफल होंगे कि न जहाँ कोई वेल में आएगा, न कोई प्ले कार्ड लेके आएगा, न नारेबाजी करेगा, अपनी बात अपनी सीट से कहेगा, गंभीरता से कहेगा, संसदीय मर्यादाओं से कहेगा, आरोप प्रत्यारोप लगाना होगा तो भी संसदीय मर्यादाओं में लगाएगा, मत की सहमति असहमति व्यक्त करनी होगी तो भी अपनी सीट से अभिव्यक्ति करेगा।
जी। जी।
ये तो हमारे लोकतंत्र की विशेषता है, सहमति असहमति, और इसीलिए भारत का लोकतंत्र जीवंत है, गतिशील है कि यहाँ सहमति असहमति का स्थान है और हमेशा सत्ता पक्ष भी इसीलिए प्रतिपक्ष का सम्मान करता है, उनको विश्वास में लेकर चलता है।
जी। जी।
इसलिए समय समय पर चर्चा संवाद होती रहती है। जब हमारी संसद का सत्र शुरू होता है तो सभी दल के नेताओं को बुला के हम चर्चा करते हैं, किन किन मुद्दों को उठाना है उन पर भी चर्चा होती है।
जी।
और समय समय में बिजनेस एडवाइजरी कमेटी के अंदर जब बिजनेस तय होता है उस समय भी सबकी सहमति से कौन सा बिजनेस कब लेना है ये भी उस दिन तय होता है।
जी।
तो ये सबकी सहमति से, सर्वसम्मति से होता है, तो सदन चलेगा। मुझे आशा है कि जनता भी इसी अपेक्षाओं को इन लोकतंत्र के मंदिरों को देखती है।
जी। जी।
उनकी भी अपेक्षा ये है कि इस लोकतंत्र की मंदिर में स्वस्थ परंपराएं डले, स्वस्थ चर्चा हो, वाद विवाद हो और हमारी समस्याएं कठिनाइयों पर का समाधान निकले।
जी।
मुझे लगता है कि ऐसी कोशिश सब जगह कर रहे हैं, इसका परिणाम एक दिन आएगा।
जी। सदन सुचारू रूप से चले, अधिक से अधिक सदस्यों को बोलने का मौका मिले, इसके लिए कुछ आपने नई पहल भी की। खासतौर से अगर मैं बात करूं प्रश्नकाल पे आपने खासा जोर दिया कि प्रश्नकाल चले, शून्यकाल के, के दौरान सदस्यों को अधिक से अधिक मौका मिले। प्राइवेट मेंबर बिल की बात हो या संकल्पों की बात हो, आपने ज़्यादातर इस बात पर जोर दिया कि सदन चले। जो नई पहल आपने की सदन को सुचारू रूप से चलाने के लिए, कुछ उसके बारे में हमें बताइए।
प्रश्नकाल सबसे महत्वपूर्ण समय होता है जिसमें माननीय सदस्य सरकार की नीतियां, कार्यक्रम, एग्जीक्यूशन की जवाबदेही सदन के माध्यम से सरकार से पूछ सकता है और सरकार के मंत्री को सदन में जवाब देना पड़ता है।
जी।
इसलिए प्रश्नकाल के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न सदन में आए। अभी तक 20 तारांकित क्वेश्चन की लॉटरी खुलती थी, लेकिन तीन चार तीन चार क्वेश्चन तक ही प्रश्न आ पाते थे।
जी।
मैंने कोशिश की कि इसको हम 20 की लॉटरी खुली, 20 मान्य सदस्यों को मौका मिले। एक दिन वो भी समय आया जब 20 के 20 प्रश्न सदन के पटल पर आए, लेकिन एवरेज अभी भी बहुत अच्छा नहीं रहा, 5.37 रहा।
जी।
अभी तक के एवरेज से तो बेहतर रहा, लेकिन मेरी अपेक्षा है कि हम 20 प्रश्न सदन की पटल पर ला सकें ताकि हम अधिकतम पारदर्शिता तरीके से सवाल जवाब वो पूछ सकें, जवाबदेही भी तय कर सकें और सरकार की नीतियाँ, कार्यक्रम, उसका एग्जीक्यूशन ठीक से हो रहा नहीं हो रहा, ये सदन के माध्यम से सरकार भी देख सके।
जी। जी।
इसके लिए प्रयास जारी है, आएंगे दिन अपेक्षित परिणाम मुझे आशा है।
जी। अध्यक्ष जी, आपने एक कोशिश और की कि जो माननीय सदस्य हैं वो जनता के साथ अधिक से अधिक जुड़ें। कोरोना काल में आपने खास, खास तौर पे अपील की सदस्यों से कि वो जनता से सीधा संवाद करें, जनता की मदद करें। आप, आपने स्वयं भी वो पहल की, आप जनता से सीधे संवाद आपने किया, लोगों की मदद की, हमने सबने देखा, पूरे देश ने उस चीज़ को देखा। आपकी कोशिश ये रही कि सामाजिक कार्यों से सदस्यों की जो भागीदारी है वो बढ़े, जो सरकार की योजना है आम जनता तक पहुंचे, नीचे तक पहुंचे। इसके लिए भी आपने कई बार सदन के अंदर भी, सदन के बाहर भी अलग-अलग मंचों से इस पर जोर दिया। आप कैसी भूमिका देखते हैं एक सांसद सदस्य की इस लोकतांत्रिक व्यवस्था में?
एक अच्छा सामाजिक कार्यकर्ता, समाज की संवेदना को समझने वाला, उनकी पीड़ा को समझने वाले, उनको दुख को समझने वाला और ठीक से उसकी पीड़ा और दुख में सहभागी बने, कैसे उसकी दुख पीड़ा को दूर कर सके, वही अच्छा राजनेता हो सकता है और वही अच्छा जनप्रतिनिधि है।
जी। जी।
और जनता यही उससे अपेक्षा भी करती है कि मेरा जनप्रतिनिधि मेरे सुख दुख में भागीदार बने, मेरी कठिनाई परेशानियों को समाधान करने में मेरी मदद करे और उसके हर कार्य में संवेदना होनी चाहिए।
जी।
और जब ये उसके मन में ये भाव आएगा कि इसकी पीड़ा, इसका दर्द, इसकी कठिनाई, इसकी परेशानी मेरी है, तो मुझे लगता है कि वो एक आदर्श स्थिति बनेगी।
जी।
और इसीलिए समय-समय पर हम जितनी भी लोकतांत्रिक संस्थाएं हैं, चाहे ग्राम पंचायत हो, नगर पालिका हो, विधायक हो, चाहे माननीय सांसद हो, सभी में हमारा प्रशिक्षण शिविर चल रहा है कि हम जनता के प्रति अधिकतम जवाबदेही बने, संवेदना के साथ काम करें।
जी।
कोई भी महामारी हो, कोई भी कठिनाई हो, कोई भी संकट हो, उस संकट के अंदर सामूहिकता से काम करके समाधान करें। अभी कोरोना संक्रमण के समय भी हमारे जनप्रतिनिधियों ने सक्रिय भागीदारी निभाई, अपने अपने क्षेत्रों के अंदर उनकी कठिनाइयों को, उनकी मुसीबतों को कम करने का प्रयास किया। ऐसे सभी देश के लोगों ने अपने अपने क्षेत्र में, चाहे व्यक्ति अकेला हो, चाहे समाज हो, चाहे सिविल सोसाइटी हो, चाहे संस्थाएं हो, चाहे एनजीओ हो, सबने सामूहिकता से कोरोना की पहली वेव में भी काम किया, कोरोना की दूसरी वेव में भी काम किया।
जी।
और उन सब संकट के समय एक सहयोगी के रूप में अपनी स्वप्रेरणा से सबने इस चुनौती का मुकाबला किया।
जी। जी।
आज यही हमारी सामूहिकता के संकल्प की शक्ति है कि हम इस महामारी हो, चाहे कोई भी संकट हो, कोई भी आपदा हो, उसमें सामूहिकता से मुकाबला करने की ताकत भारत के 130 करोड़ लोगों में है और इसी कारण हम हर चुनौतियों का मुकाबला करके उस चुनौतियों को निकलते हैं। मुझे आशा है इस ताकत और शक्ति को, सामूहिक शक्ति को और बढ़ाने की आवश्यकता है। इसमें जनप्रतिनिधि की भूमिका इसलिए महत्वपूर्ण है कि वह समाज का नेतृत्व करता है, इसलिए पहल उसको करनी पड़ेगी।
जी।
ये मेरा आग्रह उनसे रहता है।
जी। अध्यक्ष जी, एक और बड़ा बदलाव हमने देखा कि loksabha सचिवालय पेपरलेस बने और ई प्रश्न के जरिए प्रश्नों की संख्या अब बढ़ी। डिजिटल भविष्य की दृष्टि से loksabha सचिवालय ने, loksabha ने आपके नेतृत्व में कदम आगे बढ़ाए हैं, इस दृष्टि से क्या कुछ खास हुआ?
डिजिटल माध्यम का उपयोग माननीय सदस्य भी करने लगे हैं और डिजिटल का उपयोग हमारी संसद के सचिवालय भी करने लगा है। पहले डिजिटल से ऑनलाइन क्वेश्चन 40% लोग प्रश्न डालते थे।
जी।
अब 90 प्रतिशत ऑनलाइन प्रश्न डिजिटल के माध्यम से वह
जी।
लगाते हैं। हमारी कोशिश है कि हम किस तरीके से 100 प्रतिशत डिजिटल की ओर बढ़ें। इसके लिए हम माननीय सदस्यों से भी प्रयास कर रहे हैं। सचिवालय को हमने पूरा डिजिटलकरण करने का काम कर लिया है। हमारी लाइब्रेरी हो, हमारी रिसर्च विंग हो, उनको हमने डिजिटल कर दिया है।
जी।
यहाँ पर अट्ठारह से लेकर और अभी तक का रिकॉर्ड हमने डिजिटल कर दिया है। एक 170 साल का हमने रिकॉर्ड डिजिटल किया है। हमने हमारी लाइब्रेरी को डिजिटल करने का काम अभी कुछ ही दिनों में पूरा हो जाएगा। इस तरीके से हर सेक्टर को हम डिजिटल करने के साथ साथ कागज़ का कम उपयोग होगा और मुझे आशा है कि नई संसद इसके लिए और उपयोगी होगी कि हम संसद के अंदर भी अपने सारी चीज़ों को डिजिटल करने में काम कामयाब होंगे।
जी। जी। आ, आपने नई संसद की बात की, नई संसद की आ, बिल्डिंग का निर्माण कार्य शुरू हो चुका है, लेकिन अक्सर एक सवाल इसको लेकर पूछा जाता है और वो मैं सवाल आपसे भी जानना चाहूँगा क्योंकि देश के लोग भी जानना चाहते हैं कि इसकी ज़रूरत क्यों महसूस की जा रही है।
हमारी संसद का वर्तमान भवन जो हमारी आस्था विश्वास का प्रतीक है,
जी।
जहाँ पर देश ने आज़ादी भी प्राप्त की, भारत का संविधान भी यहाँ बना, कई ऐतिहासिक निर्णय यहाँ पर हुए, देश के हित में निर्णय हुए, कई कानून यहाँ पर बने, कई नेताओं का समर्पण इस संसद के अंदर है। लेकिन ये जब संसद बनी थी उस समय उस वर्तमान आवश्यकता के अनुसार इस संसद का उपयोग पूर्ण था।
जी।
लेकिन आज भी जो बार का ढांचा है, मैं कह सकता हूं कि विश्व की के अंदर सबसे बड़ी संसद हमारी है और उसके ढांचे को आज भी देखें तो हमें गर्व होता है।
जी।
लेकिन आंतरिक रूप से हमने संसद के अंदर जो जो आवश्यकताएं पड़ती गई उन आवश्यकताओं के अनुसार हम परिवर्तन करते चले गए
जी।
और इतना परिवर्तन कर दिया हमने कि अब उसमें कोई विस्तार की गुंजाइश नहीं बची और सदन के अंदर सदस्यों को बैठने में कठिनाई होती है और उसके अलावा अन्य उपयोगी संसाधन जो आवश्यक होते हैं उनकी भी कमी यहाँ पर होती है, क्योंकि भविष्य के अंदर हमारे माननीय सदस्यों की संख्या भी बढ़ेगी। हमारा वर्तमान जो अंदर का बैठने वाला सदन है वो सदन अभी बहुत छोटा है, इसलिए एक नए सदन की आवश्यकताओं को सब माननीय सदस्य महसूस करते थे।
जी।
ग्रीन बिल्डिंग हो, डिजिटल करण हो, यांत्रिक हमारा ध्वनि यंत्रण ठीक से हो, हमारे कैमरे वगैरह सब नई टेक्नोलॉजी के लगे। ऐसी कई चीज़ें हैं जो मुझे लगता है कि अब नए भवन की आवश्यकता थी और इसके लिए हमने दोनों सदनों में, राज्यसभा loksabha के अंदर भी मैंने मेंशन किया था, हमने सरकार को आग्रह किया था कि नया भवन बनना चाहिए।
जी।
संसद के दोनों सदनों के आग्रह पर ही नए संसद भवन निर्माण की स्वीकृति सरकार ने दी है। इसके लिए मैं सरकार को धन्यवाद देता हूं। और 970 करोड़ रुपए की लागत से संसद बननी है और मैं कहूँगा कि दुनिया की बेहतरीन संसद भवन होगा जो हमारी नई आज़ादी की इमारत को लिखेगी।
जी। आ, संसदीय व्यवस्था में जो संसदीय समितियां हैं इसकी बड़ी अहम भूमिका है। वर्चुअली ये कैसे काम करें, क्योंकि इस तरह की मांग भी उठती रही। संसदीय समितियां और कितने प्रभावी ढंग से कार्य कर सकें, इसको लेकर आपकी कोई योजना?
संसदीय समिति आज भी हमारे भारत के लोकतंत्र की एक मिनी संसद की तरह काम करती है।
जी।
वहाँ दल से ऊपर उठकर, विचारधारा से ऊपर उठकर एग्जीक्यूटिव के जवाबदेही से काम करे, इसके लिए समय समय पर संसदीय समिति अपनी सिफारिशें करती है, अपने सुझाव देते हैं, माननीय संसद सदस्य भी अपने विचार रखते हैं, अधिकारी भी खुलकर विचार रखते हैं और आपसी संवाद और चर्चा में जिन बात को लेकर सहमति बन जाती है कि ये पॉलिसी बननी चाहिए, ये नई पॉलिसी को ये अमेंडमेंट करने की आवश्यकता है, या ये नए कानून बनाने की आवश्यकता है, या इस कानून के अंदर इस परिवर्तन करने की आवश्यकता है, या कानून बनाने के समय कई मसौदे हम स्टैंडिंग कमेटी के अंदर भेजते हैं, उसमें सभी स्टेक होल्डरों से चर्चा होती है, जो हितकारक हैं उनसे चर्चा होती है। तो व्यापक चर्चा करने के बाद हम कई विधेयकों को संसद में लाते हैं। इसलिए इस संसद की गरिमा को और संसदीय समिति की गरिमा को अगर हमें बढ़ा के रखना है तो मेरा मानना है कि उस समय के विशेषज्ञों ने ये माना था कि जो संसदीय समितियां हैं वो संसदीय समितियों की कार्रवाई गोपनीय होनी चाहिए, जब तक आवश्यक न हो, जब तक इसको पब्लिक डोमेन में नहीं लाना चाहिए, इसका सीधा प्रसारण नहीं होना चाहिए।
जी।
इसके कारण क्या हुआ, हमारी संसदीय समितियों की का कार्य भी ठीक से चलने लगा था। कुछ माननीय सदस्य भी कहते हैं कि वर्चुअल समिति हो, होनी चाहिए।
जी।
उस समय जब बनाया था, जब ये बात सही है कि क्योंकि ऐसी महामारी आएगी, ऐसा समय आएगा कि मनुष्य मनुष्य नहीं मिल पाएंगे, लेकिन आज भी मेरा मानना है कि हमें उन सब बातों पर विचार करना चाहिए कि वर्चुअल होना चाहिए नहीं होना चाहिए, क्योंकि वर्चुअल होने के कुछ लाभ भी हैं, कुछ नुकसान भी हैं। इसलिए कोई अगर माननीय सदस्य सदन के अंदर कोई अपनी बात रखेगा तो उसके लिए मैं हमारे नियम प्रक्रिया के अंदर जो दो सौ छियासठ में है उस नियम प्रक्रिया को परिवर्तन करना पड़ेगा।
जी।
लेकिन जो लोग पत्र लिख रहे हैं माननीय सदस्यगण, वो जब कोविड के समय जब सदन चल रहा था, जब किसी ने इस विषय को नहीं उठाया,
जी।
वह माननीय सदस्य को अपनी बात कहने का अधिकार है, वो फिर कहेंगे तो सदन के पटल पर फिर उनकी बात को लाया जाएगा, नियम प्रक्रिया कमेटी में ले जाया जाएगा, वहाँ चर्चा होगी और जो सहमति वहाँ पर बनेगी उसके आधार पर सदन में ले जाया जाएगा और सदन में जो फैसला होगा उसके आधार पर नियम प्रक्रिया के अंदर परिवर्तन होगा। लेकिन हमारी संसदीय समितियां आज भी जवाबदेही के साथ काम कर रही है और अच्छी सार्थक संवाद चर्चा के साथ काम कर रही है और कई अपेक्षित परिणाम भी इस संसदीय समितियों के माध्यम से निकले जो देश हित और राष्ट्र हित में हुए हैं।
जी। अध्यक्ष जी, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे भारत की संसद की, भारत की लोकतांत्रिक व्यवस्था व्यवस्था की बहुत प्रतिष्ठा है, बहुत सम्मान है। और हमने देखा पिछले सत्रहवीं loksabha में आपने लगातार ये कोशिश की कि अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर जो भारतीय लोकतंत्र है वो मजबूत हो, उसकी मजबूत छवि बन के उभरे, उसके लिए उद्देश्यपूर्ण योजनाएं भी कई तरह की आपने शुरू की, कई उपलब्धि भी उसको लेकर हैं। ये अनुभव आपका कैसा रहा?
ये बात सही है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत की छवि और प्रतिष्ठा बढ़ी है और हमारे प्रधानमंत्री जी ने भी पूरे विश्व के अंदर भारत की प्रतिष्ठा छवि को बढ़ाया है। भारत का लोकतंत्र सबसे बड़ा लोकतंत्र है और हमारी संसद और संसद की कार्रवाइयाँ आज भी कई देश के जनप्रतिनिधि आते हैं, वहाँ के सचिवालय के अधिकारी आते हैं और हमारी कार्रवाइयों को देखते हैं कि हमारी कैसे संसद की कार्रवाइयाँ हैं, कैसे हमारी समितियाँ चलती है, कैसे हमारी पार्टियाँ हैं, परंपराएं हैं, नियम हैं।
जी। जी।
तो मैं कह सकता हूँ कि भारत की संसद की लोकतंत्र के प्रति अटूट विश्वास और आस्था, यही हमारी शख्सियत है इस संसद की।
जी जी।
और इसीलिए हम कहते हैं कि हमारा लोकतंत्र गतिशील भी है, क्रियाशील भी है और हमारी संसद जनता के प्रति जवाबदेही भी है। मुझे आशा है कि भारत के कई देशों के अंदर भारत की लोकतांत्रिक परंपराओं, परिपाटियों, नियमों, हमारी लोकतंत्र के प्रति हमारी आस्था, विश्वास, हमारी संवैधानिक परंपराओं को हम देश के उन कने में लेके जाएंगे, बताएंगे कि किस तरीके से भारत में सत्रह आम चुनाव के अंदर आठ बार सत्ता परिवर्तन सहज सरलता से हुई।
जी। जी।
जनता का शासन होता है, जनता के चुनी सरकार होती है और उस संसद के अंदर नियम बनाना, कानून बनाना, जनता की अभिव्यक्ति करने का काम कैसे होता है, ये विश्व के अन्य देशों में भी ले जाएंगे।
आ, लेकिन एक बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, चलते चलते मैं आपसे जानना चाहूँगा उसके बारे में, क्योंकि आप आ, कोटा बूंदी लोकसभा सीट से सांसद हैं, आप लोकसभा अध्यक्ष हैं, आप एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, संसद कानून बनाती है देश के लिए, लेकिन जो कोटा बूंदी के आपके मतदाता हैं, जो आपकी जनता है, उसके लिए आप कैसे मैनेज करते हैं दोनों जिम्मेदारियों को?
क्योंकि मुझे कोटा बूंदी की जनता ने चुनकर भेजा है, इसलिए मेरी जिम्मेदारी बनती है कि मैं जिन अपेक्षाओं से मुझे चुनकर भेजा है, जिस विश्वास भरोसे भेजा है, मैं उनका विश्वास भरोसा कायम रखूं। तो निश्चित रूप से सभी मान्य सदस्य अपने अपने संसदीय क्षेत्र की जनता का विश्वास भरोसा कायम रखते हैं और उनके लिए सहयोगी के रूप में, कार्यकर्ता के रूप में काम करते हैं। मुझे जिम्मेदारी लोकसभा अध्यक्ष की भी दी है, इस नाते मेरी और जिम्मेदारी बन जाती है कि हम देश के अंदर लोकतंत्र को सशक्त करें, मजबूत करें, लोकतांत्रिक संस्थाओं के प्रति लोगों का विश्वास बढ़े, भरोसा बढ़े।
जी।
देश की सभी लोकतांत्रिक संस्थाएं, चाहे ग्राम पंचायत हो, नगर पालिका हो, चाहे विधानसभा हो, उनके अंदर नियम प्रक्रिया से सदन चले, सदन जनता के प्रति जवाबदेही है। ये सारा काम क्योंकि लोकसभा सर्वोच्च संस्था है, इसकी नैतिक जिम्मेदारी बन जाती है कि देश के लोकतांत्रिक मूल्यों को हम और मजबूत करें, हमारी संवैधानिक निर्वहन को और ठीक से निभाएं।
जी।
इसके लिए प्रयास करते रहते हैं और मुझे आशा है कि हम और भरोसा देश की जनता का कायम करेंगे हमारी देश की सर्वोच्च संस्था के प्रति।
और जवाबदेही से काम करेंगे, जनता की अपेक्षा आकांक्षाओं को सदन पूरा कर सके ऐसा प्रयास करेंगे। मुझे आशा है कि सभी मान्य सदस्य इसमें सक्रिय भागीदारी निभा रहे हैं, जिसका परिणाम है कि जनता का विश्वास भरोसा बढ़ा है। और भागीदारी कैसे बढ़ा सकते हैं, इस पे समय समय पर और काम करने की आवश्यकता है, तो और विकल्पों पर विचार करेंगे।
जी, आपने हमसे बात की, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो हमारे इस खास कार्यक्रम में आज इतना ही। मुझे दीजिए आज्ञा, नमस्कार।